हेलो नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दस ऐसे फ़नी एंड इंट्रस्टिंग प्वेश्टन एंड अंसर जिसे आप किसी भी इवेंट में किसी भी शो में पूछ सकते हैं और इससे सारी की सारी ओडियंस आपकी तरफ आकर्शित हो जाएगी अट्राक्टिड हो जाएगी और आपके शो में पाटिसिपेट करने लगेगी और इस बार सवालों के जवाब आपको वीडियो के लास्ट में ज़रूर बताऊंगा तो दस सवाल मैं पूछने जा रहा हूँ और पहला सवाल ये रहा आपके सामने आपको ही बताना है ऐसी आपको ही वो गायव हो जाती है ऐसी चीज जिसका नाम लेते ही वो गायव हो जाती है और ये है पहला सवाल बढ़ते हैं दूसरे सवाल के और आपको ये बताना है ऐसी कौन सी चीज है जो दुनिया की सारी languages बोल सकती है ऐसी चीज जो दुनिया की सारी भाषाएं बोल सकती है सारी languages, सारी भाषाएं ये चीज बोल सकती है क्या हो सकता है जवाब? सोचे, सोचे और comment box में नीचे लिखे और मेरा बहुत पुराने एक वीडियो है शाथ YouTube जिसमें इस सवाल का जवाब, ये सवाल मैं audience से पूछ रहा हूँ और काफी लोग इसका जवाब पूछते हैं मुझसे वीडियो के last में इसका भी जवाब बिता रहा हूँ बढ़ते हैं आगे हो तीसरा सवाल ये रहा कि हाँ, आपको ये बताना है ऐसी कौन सी चीज है जिसे जितना खीचो उतनी छोटी होती जाती है ऐसी चीज जिसे जितना खीचो उतनी छोटी होती जाती है सोचके क्या है जवाब, comment box में लिखे नीचे clue चाहिए, okay clue ये कहे कि ये चीज करते वे अगर आपके parents ने आपको देख लिया तो आपकी विटाई हो सकती है yes, क्या हो सकता है जवाब नहीं है पता, बलकुल last तक देखे इसका जवाब भी मैं last में देने जा रहा हूँ question number four, हाँ, ये मेरा बहुत interesting सवाल है मैं पहले show में जरूर पूछता था और ऐसी चीज़ जो एक lady के पास शादी से पहले भी रहती है शादी के बाद भी रहती है लेकिन शादी वाले दिन नहीं रहती ऐसी चीज़ जो lady के पास शादी से पहले भी रहती है शादी के बाद भी रहती है लेकिन शादी वाले दिन नहीं रहती क्या है जवाब दोस्तों इस सवाल जवाब इसलिए भी इवन्ट में ज़रूरी होते हैं क्योंकि जब भी आपको सवाल जवाब पूछने लगते हो तो जो ओडियन्स आपस में बातों में बिजी है न उस सब का अटेंशन आपकी तरफ हो जाता है और ओडियन्स का अगर आपने अटेंशन कीच लिया तो समझ लिये जिये आपने स्टेज को जीत लिया और शो को सिकस्सफुल कर दिया सवाल का जवाब ऐसी छीज लेडी के पास शादी से पहले भी रहती है शादी के बाद भी रहती लेकिन शादी वाले दिन नहीं रहती क्या है जब आप सूचिए वीडियो के लास्ट में मैं दे रहा हूँ आल राइट हाँ पाटवा सवाल ये थोड़ा आजी है ये जब आपके बच्चे बच्चे हो आपकी ओडियंस में और या यंग ओडियस जधा हो तब ये सवाल पूछे सवाल नंबर पांच ऐसी कौन सी जगह है जहां हम जाते अंग्रेजी में है लेकिन वापस आते हिंदी में है कौन सी है ये जगह है सूची सूची जब आपको इंतजार कमेंट्स में दीजिए या फिर वीडियो के लास्ट का इंतजार कीजिए बढ़ते हैं आगे question number six tell me the name of a thing which travel all around the world but stays at the corner ऐसी चीज जो पूरी दुमिया में घुमती है लेकिन सिर्फ एक कोने में ही रहती है क्या है जवाब? आ रहा है जवाब? पता है? तो लिखे ना comments में आप question number six का answer हाँ आप question number लिख सकते हैं question number six का ये answer है seven का ये answer है tell me the name of a thing which travel all around the world but stays at the corner जल्दी जल्दी बढ़ते हैं आगे question number seven हाँ ये interesting है ये तब आप सब पूछे हैं जब आपके इसमें आपको लगे की senior citizen या family audience है तब आप ये सवाल पूछ सकते हैं थोड़ा आसान है आप कोई बताना है ऐसी कौन सी चीज है जो सारे दिन आपका पीछा करती रहती है ऐसी कौन सी चीज है जो सारे दिन आपका पीछा करती रहती है बीच में आप बोल भी सकते है सर आपकी तो वाइफ आपका बहुत पीछा करती है वह बात लग है थोड़े से यूमर राइट कर सकते हैं बट नबर सेवन इस आपको बताना है ऐसी कौन सी चीज है जो सारे दिन आपका पीछा करती रहती है क्या हो सकता है जवाब सेची और कमेंट बॉक्स में लिखिए एन हाँ ऐसी कौन सी चीज है जिसके पंक नहीं है लेकिन फिर भी ये उड़ती है इसके हाथ नहीं है लेकिन फिर भी ये लड़ाई करती है पंक नहीं है लेकिन फिर भी ये उड़ती है हाथ नहीं है फिर भी ये लड़ती है बताओ क्या है ऐसी चीज हैंजी आया माइन में तो अगर आया मायन में तो question number 8 का answer करते हैं वे नीचे quickly लिखे लिखे चलिए बढ़ते हैं आगे question number 9 हाँ ये मैं जब मैंने अपनी career की शुरुबात की थी तो मैं इस सवाल को बहुत पूछा था और काफी देर तक time pass होता था इसमे question ये है आपको ये बताना है ऐसी कौन सी चीज है जिसे हम खरीते तो है काले रंग की जब यूज करते हैं तो ये red color की हो जाती है और जब हम इसे फैकते हैं तो ये white color की हो जाती है ऐसी कौन सी चीज है when we purchase it it's a black color when we use it it's a red color and when we throw it it's a white color क्वेशन नमबर 9 हो गया question number 10 ये बहुत ही अच्छा है इसको आप connect भी कर सकते हैं कहीं न कहीं हर तरह की audience के लिए देखो मेरी society में खट-कट शुरू हो गया कहीं पर बड़ी मुश्किल से खट-कट बंद होता है तो मैं सोचता हूँ कि मैं video shoot करूंगा कोई लेकिन फिर किसी के खट-कट-कट शुरू हो गया anyway question number 10 ऐसी कौन सी चीज है जिससे एक blind भी देख सकता है एक आख वाला भी देख सकता है और दोनों आखों वाला भी देख सकता है बताए ऐसी कौन सी चीज है जिससे एक blind भी देख सकता है एक आख वाला भी देख सकता है और दोनों आखों वा जवाब लिखिए चार का पता चार का लिखिए पांच का पता पांच का लिखिए चीटिंग मत कीजिएगा ओके सो मैं 10 से लेकर 1 ता काउंट डान कर रहा हूं कि उसके बाद मैं खुछ जवाब देने वाला हूं सब इंतजार कर रहें ओके क्विक्ली मैं बता रहा हूं अंसर इन सब को लेकिन इससे पहले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब का टंग घंटा बजा दीजिए और आइट किया ये भी नहीं किया बहुत ही लेजी है आप नहीं आम जिस्ट जोकिंग और इस चीज जिसे जितना खीचो उत्ती छोटी नहीं होती ही जाती है आंसर इस चीज जिस जो लीडि ने चीज ज़ो पूरी दुनिया में घंती है लेकिन फिर भी कोने में रहती है बहुत ही आसान था अटा ता आसर इस स्टैम रहती है ना letters के कोने में 7th question ऐसी चीज जो सारे दिन आपका पीछा करती रहती है ये तो तो तोड़ा आसानी था आपकी shadow आपकी परचाई जो सारे दिन आपका पीछा करती रहती है question number 9 ऐसी चीज जो खरीदते black में हैं यूज करते red हैं फैकते हैं तो white हो जाती है आरे भाई कोईला सर्दी में हम सब यूज करते हैं इसको और 10th ऐसी चीज जो से blind भी देख सकता है एक आँख वाला भी देख सकता है और डोनों आँख वाला भी देख सकता है the right answer is dreams सबने जो हम सब को देखने चाहिए वेल आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा यह मुझे जरूर बताईगा और अगर आप चाहते हैं आपके क्थ सवाल जवाब हो वह भी मझे आप पूछ आपसे मैं कि मैं फॉंबल कर रहा हूँ हाह मैं फॉंबल कर रहा हूँ वह मुझे आपसे पूच सकते है